Deep morning Dow future Dow तो अपना कमाल दिखा ही रहा है लेकिन बाकी एरियाज में क्या कुछ हुआ है, कहाँ रखनी है नजर?
एब्सोल्युटली कुछ ज़्यादा खास नहीं हुआ है, थोड़ी मुनाफा वसूली हुई है, ये थोड़ा खबरों और नतीजों पर रिएक्शन दिया है। एंड ऑफ कोर्स आज शाम ऑल इंपॉर्टेंट फेड बैठक है, तो उससे पहले थोड़ा सतर्क भी हुए हैं बाजार, जो कोई परेशानी वाली बात नहीं है। कल हम भी थोड़ा कॉशन के साथ ट्रेड कर रहे थे। ऑफ कोर्स हमारे लिए तो बड़ा इवेंट आने वाला है, कल हमारा बजट भी है और साथ ही Fed Policy पर भी आप रिएक्ट करेंगे। <clears throat> बट उससे पहले अगर आप ग्लोबल बाजारों की बात करें तो स्टेबल संकेत आ रहे हैं, कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है ग्लोबल markets में। इनफैक्ट आज सुबह देखेंगे तो ठीक ठाक संकेत हैं। गिफ्ट निफ्टी एब्सोल्युटली फ्लैट आपको ट्रेड करते हुए दिख रहा है। IMF ने ग्रोथ का अनुमान बढ़ाया है, भारत की जीडीपी का तो अनुमान बढ़ाया है जैसे आप अभी बता रही थी, बट ग्लोबल ग्रोथ अनुमान भी यहां पर IMF ने बढ़ाया है। 2024 में ग्लोबल ग्रोथ अनुमान 2.9% से बढ़ाकर 3.1% किया है, तो ग्लोबल ग्रोथ उन्हें काफी मजबूत दिख रही है और 2025 के लिए भी 3.2% की ग्रोथ की उम्मीद उन्होंने जताई है। तो बहुत ही अच्छा ये अपडेट आया है IMF की तरफ से, जो कल उन्होंने ग्रोथ एस्टिमेट्स जारी करे हैं भारत के लिए भी और पूरी विश्व की इकोनॉमी के लिए भी। आ, कल शाम अमेरिकी बाजारों की बात करें तो थोड़ा सतर्क जरूर हुए, रेंज का दायरा थोड़ा कम हुआ है, बट फिर भी Dow आपने देखा है आ, करीब 135 अंक उछला है, नया रिकॉर्ड बनाया है और दिन की ऊंचाई के पास बंद हुआ है, तो Dow में तो कोई परेशानी नहीं थी। आईटी में आपने जरूर मुनाफा वसूली देखी थी क्योंकि दो दिग्गज कंपनीज के कल नतीजे आए थे और उसके बाद थोड़ा रिएक्शन आपको यहां पर नेगेटिव आते हुए दिखा। माइक्रोसॉफ्ट और अल्फाबेट दोनों के कल नतीजे आए, दोनों के नतीजे अच्छे थे, इनफैक्ट अनुमान से काफी बेहतर थे। ऑलरेडी ये दोनों शेयर्स नतीजे आने से पहले रिकॉर्ड ऊंचाई पर आपको ट्रेड करते हुए दिखे थे और उसके बाद भी अनुमान से बेहतर नतीजे आपको आते हुए दिखे, बट नतीजों का रिएक्शन उतना अच्छा नहीं रहा है और उसके दो तीन फैक्टर्स हैं। माइक्रोसॉफ्ट की जो आगे की गाइडेंस है वो थोड़ी नर्म है, वो थोड़ी सुस्त है, इसकी वजह से बाजार के दौरान तो शेयर हल्का सा फिसला, बट पोस्ट मार्केट शेयर में करीब 6% नीचे आपको माइक्रोसॉफ्ट दिख रहा है। तो आज सुबह जो आपको नैस्डैक फ्यूचर्स में कमजोरी दिखेगी वो इसकी वजह से आती हुई दिख रही है। अल्फाबेट यहां पर भी नतीजे अनुमान से बेहतर थे, बट जो इनका एड रेवेन्यू है उसने निराश किया है बाजार को और ये बड़ा कंपोनेंट होता है इनकी अर्निंग्स का, तो उसकी वजह से भी पोस्ट मार्केट में अल्फाबेट के शेयर में आपको प्रेशर आते हुए दिखा है। इसके साथ ही नजर रखिए जहां तक टेस्ला का सवाल है, क्योंकि ये भी आपको कमजोरी दिखा रहा है। टेस्ला में प्रॉब्लम ये हुई है कि इलॉन मस्क ने एक अहम आ, उनके खिलाफ एक मुकदमा चल रहा था उनके कॉम्पनसेशन को लेकर, वो मुकदमा उनके खिलाफ फैसला आया है, इसकी वजह से पोस्ट मार्केट में टेस्ला भी ढाई परसेंट गिरा है। तो माइक्रोसॉफ्ट, अल्फाबेट, टेस्ला ये तीनों पोस्ट मार्केट ट्रेडिंग में नीचे हैं, इसलिए जो आज सुबह आपको डेढ़ सौ अंकों की गिरावट नैस्डैक फ्यूचर्स में दिख रही है वो इसी की वजह से आपको आती हुई दिख रही है। अदरवाइज सब कुछ ठीक है। कुछ और नंबर्स का भी रिएक्शन था। जनरल मोटर्स के नतीजे शानदार आए थे और आठ परसेंट का उछाल आपने शेयर में देखा, तो थोड़ा सहारा इससे Dow को आते हुए दिखा है। आज एक और Dow की इंपॉर्टेंट कंपनी बोइंग के नतीजे आने वाले हैं। रिसेंटली काफी प्रॉब्लम्स हुई हैं इनके एयरक्राफ्ट सेफ्टी को लेकर, तो देखते हैं नतीजों के बाद कैसा एक्शन रहेगा। तो अर्निंग्स पर ऑफकोर्स पूरा फोकस है और पूरा फोकस आज की Fed Policy पर है। आज कुछ भी बदलने नहीं वाला है, ना रेट्स में बदलने बदलाव होने वाला है, ना कुछ और चेंजेस होने वाले हैं।
बट आगे की क्या गाइडेंस आती है फेड की तरफ से, इस पर सबकी नजर बनी रहेगी। पिछली Fed Policy के बाद बाजार काफी अग्रेसिव रेट कट अनुमान लगा रहा था, इस साल सवा परसेंट तक के रेट कट्स का अनुमान था, अब वो कहीं ना कहीं एडजस्ट हो रहा है। साथ ही अगर आप देखेंगे मार्च में जो रेट कट का अनुमान लगा हुआ था, एक समय 90 परसेंट जानकार मान रहे थे कि मार्च में रेट कट शुरू हो जाएगा, वहां पर अब सिर्फ 40 परसेंट जानकार मान रहे हैं कि मार्च में रेट कटौती होगी। जो ज्यादातर बाजार का एस्टिमेट है अब वो मार्च से शिफ्ट होकर मई की पॉलिसी पर हो गया। तो देखते हैं आज फेड की पॉलिसी कैसी रहती है और स्पेशली रेट कट्स पर क्या कुछ उनका कहना है। यूरोप की बात करें, आधे परसेंट तक की तेजी थी, दो साल की ऊंचाई के आसपास यूरोप के बाजार ट्रेड कर रहे हैं। Q4 जीडीपी एकदम फ्लैट रही है इनकी। जर्मनी पर रखेगा नजर क्योंकि डेटा के मुताबिक जर्मनी की इकोनॉमी अब रिसेशन के करीब आ चुकी है। और फाइनली कमोडिटी बाजार, कच्चा तेल कुछ ज्यादा खास नहीं कर रहा है, कल की ओपेक की बैठक भी है, उस पर भी रखनी है नजर। सोना और चांदी ये दो हफ्ते की ऊंचाई के आसपास है, थोड़ा वहां पर एक्शन बना है Fed Policy से पहले। कॉपर एक महीने की ऊंचाई पर है और एग्री कमोडिटीज में भी आपको बाउंस बैक दिख रहा है। तो वैसे स्टेबल संकेत है, दो बड़े इवेंट आ रहे हैं, बाजार उसी पर नजर बना के रख रहे हैं।